नमस्कार दोस्तों, मैं Santosh Patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital Bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, जिससे आपको हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय पर प्राप्त होता रहे। आज की वीडियो में हम HTML का center tag सीखने वाले हैं। जब भी आप कोई वेब पेज तैयार करते हैं, कोई वेबसाइट तैयार करते हैं, तो वेबसाइट के और वेब पेज के maximum object by default left alignment पर प्रिंट होते हैं। जब भी आप कोई वेबसाइट बनाते हैं, कोई वेब पेज बनाते हैं, तो उसमें आप कोई टेक्स्ट टाइप करते हैं, कोई पैराग्राफ टाइप करते हैं, कोई इमेज इंसर्ट करते हैं, कोई टेबल क्रिएट करते हैं, तो बाय डिफॉल्ट प्रत्येक ऑब्जेक्ट लेफ्ट ALIGNMENT पर ही प्रिंट होता है। यदि आप चाहते हैं आपके वेब पेज का कोई ऑब्जेक्ट, कोई इमेज है, कोई टेक्स्ट है, कोई हेडिंग है, कोई टेबल है, center ALIGNMENT पर शो हो, तो आप center tag का यूज कर सकते हैं। center एक कंटेनर टैग है। कंटेनर मतलब इसको ओपन भी किया जाता है और क्लोज भी किया जाता है। यदि आप अपने वेब पेज के किसी भी ऑब्जेक्ट का center ALIGNMENT सेट करना चाहते हैं तो आप center tag का यूज कर सकते हैं। आज की वीडियो में हम center tag का Introduction, center tag का सिंटैक्स और center tag का एक एग्जाम्पल देखने वाले हैं। तो पहले देखते हैं center tag होता क्या है। वेब पेज के किसी ऑब्जेक्ट को center ALIGNMENT पर शो करने के लिए center tag का उपयोग किया जाता है। आपके वेब पेज में कोई भी ऑब्जेक्ट हो, कोई टेक्स्ट, कोई इमेज, कोई टेबल, कोई हेडिंग, बाय डिफॉल्ट वह लेफ्ट ALIGNMENT पर प्रिंट होती है। आप चाहते हो उसको center में लाना तो आप center tag का यूज कर सकते हैं। center tag का सिंटैक्स क्या होता है? आपको center tag को ओपन करना है, बीच में आपका कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, टेक्स्ट, हेडिंग, कोई इमेज, कोई टेबल, और आपको बाद में center tag को क्लोज करना है। center tag के बीच में जो भी ऑब्जेक्ट आएगा वह center ALIGNMENT पर डिस्प्ले हो जाता है। इसके हमने दो एग्जाम्पल भी यहाँ पर लिखे हैं। जैसे कि मैंने center tag को ओपन किया, हमने अपने चैनल का नाम digital Bhandar center tag के बीच में लिखा है। तो जब हमारा वेब पेज रन होगा तो जो digital Bhandar की हेडिंग है, digital Bhandar का टेक्स्ट है, वह हमें वेब पेज के center में शो किया जाएगा। इसी प्रकार से आप किसी इमेज को भी, अभी हमने HTML में इमेज को इंसर्ट करना नहीं सीखा है, आने वाली वीडियोस में हम इमेज टैग को पढ़ेंगे जिससे इमेज को इंसर्ट किया जाता है। लेकिन जब हम इमेज को इंसर्ट करते हैं तो वह बाय डिफॉल्ट लेफ्ट ALIGNMENT पर इंसर्ट होती है। आप चाहते हैं इमेज को center में लाना है तो आप इमेज के ऊपर भी center tag का यूज कर सकते हैं। कोई टेबल आपने बनाई है, आप उस पर भी center tag का यूज कर सकते हैं। तो वेब पेज के किसी भी ऑब्जेक्ट को यदि आप center ALIGNMENT पर डिस्प्ले करना चाहते हैं तो center tag का यूज कर सकते हैं। अभी हमने center tag का Introduction समझा, center tag का सिंटैक्स देखा। अब चलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड पर और center tag को एक लाइव प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझते हैं।
तो अब हम अपने विजुअल स्टूडियो कोड एडिटर में आ गए हैं, जहां पर हमने अपने HTML प्रोजेक्ट का फोल्डर ओपन कर लिया है। हमारे HTML प्रोजेक्ट फोल्डर का नाम है HTML, जिसमें हम अपने सभी HTML प्रोग्राम को क्रिएट करते हैं। अब हमें इस प्रोजेक्ट में एक न्यू फाइल को ऐड करना है, तो हम न्यू फाइल ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आज का प्रोग्राम हम center tag के लिए बनाने वाले हैं, तो हमने अपने प्रोग्राम का नाम center डॉट HTML दिया है। एंटर की को प्रेस करेंगे, आपके प्रोजेक्ट में एक नया प्रोग्राम ऐड हो जाएगा। इस प्रोग्राम में हमें HTML का फर्स्ट टैग लगाना है, जो कि होता है HTML। यह एक रूट टैग है, अदर सभी टैग इसी टैग के अंदर लगाए जाते हैं। देन आप अपने प्रोग्राम में हेड टैग का यूज कर सकते हैं। हेड टैग आपके पेज से संबंधित मेटा डेटा को स्टोर करता है। हेड टैग के अंदर हम यूज करेंगे टाइटल टैग का। टाइटल टैग आपके वेब पेज का, आपकी वेबसाइट का एक टाइटल सेट करता है। जैसे कि हमने यहाँ पर आज के पेज का जो टाइटल सेट किया है वह सेट किया है center tag, क्योंकि हम यह प्रोग्राम center tag के लिए बनाने वाले हैं। इसके बाद आप टाइटल टैग को क्लोज करें, हेड टैग को क्लोज करें। अब हम अपने मेन टैग, बॉडी टैग को ओपन करेंगे। मेन टैग क्यों है? क्योंकि वेब पेज का जो भी कंटेंट होता है, वेब पेज की जो भी इंफॉर्मेशन होती है वह बॉडी टैग के अंदर ही टाइप की जाती है। अभी हम अपने प्रोग्राम में एक सिंपल हेडिंग, जो कि हमारे चैनल का नाम है digital Bhandar, प्रिंट करने वाले हैं। तो हमने यहाँ पर एच वन टैग के अंदर, एच वन क्या है, एक हेडिंग टैग है जो कि सबसे बड़ी साइज में हेडिंग को प्रिंट करता है। तो हमने अपने प्रोग्राम में एच वन टैग के अंदर अपने चैनल का नाम digital Bhandar प्रिंट किया है। हम इस प्रोग्राम को सेव करते हैं और इस प्रोग्राम का आउटपुट लाइव सर्वर पर देखते हैं। कुछ ही समय में आपको प्रोग्राम का आउटपुट डिस्प्ले किया जाएगा, जिसमें जो हमारी हेडिंग वन है, आप देख सकते हैं हेडिंग वन जो कि हमारी है digital Bhandar, हमें प्रिंट करके दिखाई जा रही है। अभी हमारे ब्राउजर का जो जूम है वह 300% था, इसको हम 100% पर देखते हैं तो हमारी जो हेडिंग है वह इस टाइप से हमें एच वन हेडिंग में डिस्प्ले की जाएगी। आप अपने आउटपुट को यदि जूम करके देखना चाहते हो तो जूम भी कर सकते हो। अभी हमारी जो हेडिंग है वह बाय डिफॉल्ट लेफ्ट अलाइनमेंट पर प्रिंट की जा रही है। यदि हम चाहते हैं यह हेडिंग हमारी center में डिस्प्ले हो तो अब हम इस हेडिंग पर center tag को अप्लाई करने वाले हैं। तो अब हम अपने प्रोग्राम में जो हमारी हेडिंग है digital Bhandar, इस पर center tag को अप्लाई करने वाले हैं। तो इसके लिए हम एच वन टैग के पहले center tag को ओपन करेंगे और जो हमारी हेडिंग है उस हेडिंग को हमें center में लाना है, तो हेडिंग के बाद हम center tag को क्लोज कर देंगे। हमें जिस टेक्स्ट को, जिस ऑब्जेक्ट को center में लाना है, center alignment पर सेट करना है, उसको हमें center tag के बीच में रखना है। हम अपने प्रोग्राम को सेव करते हैं, राइट क्लिक करते हैं और हमारे प्रोग्राम को ओपन विथ लाइव सर्वर पर रन करते हैं। कुछ ही समय में हमें हमारे प्रोग्राम का आउटपुट डिस्प्ले किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं अब जो हमारी हेडिंग है वह हमारे वेब पेज के center alignment पर डिस्प्ले की जा रही है, क्योंकि HTML का मैक्सिमम टैग जो हैं वह बाय डिफॉल्ट लेफ्ट ALIGNMENT पर आउटपुट को प्रिंट करते हैं। यदि आप चाहते हैं किसी ऑब्जेक्ट को आपको CENTER ALIGNMENT पर शो करना है तो आप CENTER TAG का यूज कर सकते हैं। यह एक सिंपल सा टैग है जो कि ओपन भी होता है, क्लोज भी होता है, कंटेनर टैग है। आप इसको यूज करके देखें। कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिए। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।